दशश्लोकी प्रकरनस्या आदिमंश्लोकं पठामहा नभूमिर्न तोयन्न तेजो नवायुहू नखन्नेन्रियों आनतेशां समूहा अनैकांतिकत्वात्सु शुप्त्येका सिध्धाह तदेको वशिष्टश्य वख्के वलोहम। ननु एके नईव घटा दिज्ञानेन आवरनस्य भंगे सद्ध्यो मोक्षप्रसंगहा अज्ञानस्य एकत्वात् एतदस्माविही द्रश्टव्यमित्यमन्ये इदम किंचित्विचारितं प्रायह पूर्वस्मिन पाठे अज्ञान विशये वेदान्ते मतद्वयम्वर्थते केशान चिन्मते एकमेव अज्ञानम इति केशान चिन्मते एकाइकस्य जीवस्य एकाइकम अज्ञानम इति मतव्थती म मगोएकं ज्ञान भवत्लब्स ऑश्चय कश्चय और यावंट जीवाह तावन्टु ज्ञाना कि एकर और जीवाश्च एक्र मद्रूर कि अन्यत्मत्त cadre chanat यह जौत मविझे बड़क्त स्वीवेश्य और swiftly आयम दोशह पूरवपक्षिना प्रदर्श्यते ननु एके न एव अज्ञाने न एके न इव घतार इज्ञाने न अज्ञानम ज्ञानम ज्ञानम नाशयती इत्यत दस्त्मा भी सामान्यतह उच्यते ज्ञानम ज्ञानम नाशयती तरही यतछिन चिज्ञाने न, एनके न छिज्ञाने न, तश्य एकस्य अज्ञानस्य नाश हर भवे अज्ञानम एकमेव अस्ती इति मते येनक येनचे ज्ञानेन तद एकमेव अज्ञानम नश्चेत इत्युक्ते घटारी ज्ञानेन अपी तद एकम अज्ञानम नश्चेत एवंचेत यदि खस्य छित घट अज्ञानम जातं तेनईव घट अज्ञानेना सर्वस्यापी अज्ञानस्या नाशप्रसंगो भवती तथाचेट सर्वस्यापी युगपत्त सद्यह एवा मोक्षस संभवेत इति दोशह पूरोमेव विचारितं विदानीम्स मारयां ननु एके नईव घटादि ज्ञानेना तत्र ब्रह्मा ज्ञानम अपिन अपेक्षितं घटादि ज्ञानेना के नचि ज्ञानेना आवर नस्य भंगे नाम अज्ञानस्य भंगे सती अज्ञानस्य नाशे सती सद्यो मोक्ष प्रसंगह सद्यह एवा तच्छने एवा सर्वेशाम पि मोक्ष अस्याद कुतह अज्ञानस्य एकत्वात यद एकम अज्ञानम आसी घट अज्ञानेन एवत अस्य निवर्तिर जाता इत्युक्ते सर्वस्याप अज्ञानम अपगतम इती सर्वेशाम सद्यह मोक्ष अस्याद इती अज्ञान एकत्व पक्ष अयम दोशह अस्ती यदी नानााज्ञानपक्षास्विक्रियतें ऐयम् दोषः, पूर्वaalयोधोषः उक्तः, सहाँ एकस्तव पक्षे उक्तः, एकमेव अज्ञानमस्ती, सर्वेशामपी एकमेव अज्ञानम इति पक्षे पूर्वroleग्तः प्रति जीवं अज्ञानम भिन्नम इती पक्षहा यावंतो जीवाह तावंती अज्ञाना नीति पक्षह सू इक्षा तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त वरका 6यर यदामम्त अजय नंग्ञान जात में आतानें लिइन जर विनिए इंव ऑस İşte को था in वर दो नं उंद घ्ञानें अने नश्या उत्ये मौक्षार्थ्ध प्रंहेग्ना नापएक्षत लिए पुर्थ आता ज्ยानें सेव मम मोक्ष स्यार कि ती ना आज्ञान वादे दो शह आउन ना आज्नान ना पक शेए अपी ना आज्नान पक्षह जर्दिस्वेक्रियते तत्रा पी एक ऐस्च जीवत्य के आप उपाधित्वात। एकष्य जिवस्य एकमेव अज्ञानमु उपाधि इत्युक्ते तस्यमोक्षार्थम् शवनाध्य पेक्षानास्ति ब्रह्म ज्ञाना पेक्षानास्ति घटज्ञाना देव मोक्षास्यार्थ इती दोशह पूरपक्षिना प्रदर्शितह तत्रा सिध्धान्ती समाधानं बदती ना एवं ना पदुक्तहा दोशहनास्ति कुतहा अत्रा समाधानं अपी विधादियते प्रथमं समाधानं प्रथमे पक्षे केवलं ब्रह्म ज्ञानं अज्ञानस्यनाशकं भवती अन्यत ज्ञानं नाम घटादि विशयकं ज्ञानं अज्ञानस्यनाशकं अनाशकं भवती इति स्वीकृत्य प्रथमहा प्रथमं समाधानं दियते। इत्युक्त अन्यानि ज्ञानानी अज्ञानस्य नाशकानि नभवंति तानी अज्ञानं केवलं अभिवावएं तैही अभिभवह संपाध्यते ना तो नाशहा इती प्रतम हां प्रतम समाधाम तर्पश्या महा तत्रा तत्रा द्रिष्टान तत्द्वारा कि इदम समाधानम स्पष्टी क्रियते अदो पठा महा ना उत्ते जकेन मनेह इवा वृत्या आवरनस्य अभिभवांगी का रात आदो द्रिष्टान्तम द्रिष्टान्तह विब्रियते तत्रा क्वचित अग्निरस्ति अग्नव दाह का शक्ति रस्ति अग्नेह दाहनस्या शक्ति ही अस्ति यत्किन्चित अग्नेह संबंधे भवती तस्या दहनम अग्निना संपाध्यते कुतहा इतिचे तस्या दहन शक्तिर विज्यते एवंचेत तत्रा कश्चन मनिही अस्ति तस्या मनेर नामा चंद्रकांत मनिही यदा चंद्रकांत मनिही अग्नेह समीपे स्थाप्यते तदा अग्नेह या दाह कशक्तिरस्ती तस्याह अभीभवह संपाध्यते नामा यदा चंद्रकांत मनिही अग्नेह समीपे तिश्थती तदा अग्निही विशयम दग्धुम्ना समर्थो भवत कोतहा इतिचेत तस्या शक्तिही चंद्रकांत मनेह सन्निधो अभीभूता तिश्थती इत्युक्ते शक्तिहीन नश्यत शक्तिरस्ती किन्टु साँशक्तिही यावत्पर्यंतं तत्र यावत्कालं तत्र चंद्रकांतमनिस्त तेष्टति तावठ प्रण्पर्यंतं शक्तिहिः अभिभूता तेष्ठथ्य इदा ममवाक्षजति intent यदा ममशीतरोगों माम बाधते कफरोगह माम बाध Twenty Can में मा वाक्षए सके्पिघी अभिभू त श्थ्य तावत प्रहुंटम कंचित कालम अहम वक्तुम समर्थो नभवां ऊठुम रहे रज़ें कि ममें शक्तिर श्थी किन्तो तस्मिन कालेrd मम viennent शक्तिही अभिभू तंपश्थ दियतरोगह अपगत्सर लिए तदा पुनरपी अहमवक्तुम समर्थो भवाव को तहा ममशक्तेहे अभिभावकं यदासी तदिदानिम दतं अपगतं इत्यतहा भोयोपी अहमवक्तुम समर्थो भवावी एवमेव यदा अगनेह समीपम चंद्रकांत मनिही इतिकस्चना मनिही स्थाप्यते तदा तस्यवन्हेह दहन शक्तिही अभिभूता तिष्चतुम इत्युक्ते चंद्रकांत मनिही अगनेहे दहन शक्तेहे अभिभावकं कहा इति उच्चते किन्तो ए इदानिम अगनिही अस्ति यदा अगनिमात्रम तिष्ठती तदा अगनेहे दहन शक्तिही अनभिभूता तिष्ठती किन्तो यदा चंद्रकांत मनिही तष्च समीपे स्थाप्यते तदा दहन शक्तिही अभिभूता अभवत इदानिम अगनिही अस्ति चंद्रकांत मनिही अप्यस्ति तष्च समीपे अन्यहकस्चन मनिही आनियते तस्यमनेहे नामा सूर्यकांत मनिही सूर्यकांत मनेहे गुणाहा कहा इतिचेद सहां अगनेहे दहन शक्तेहे उत्तेजको भवत चंद्रकांत मनिही दहन शक्तेहे अभिभाव कहा सूर्यकांत मनिही दहन शक्तेहे उत्तेजको उत्तेजको इत्यक्ते दहन शक्तिम द्रिगुणी करोद वर्धयत अगनेहे यावती दहन शक्ति रस्ती सा दहन शक्ति ही द्रिगुणी भवत सूर्यकांत मनेहे सन्यधो यदा सूर्यकांत मनिही वन्हे समीपे स्थाप्यते तदा वन्हें दहन शक्ति ही द्रिगुणी भवत भूयोपी वर्धते इदानीं किमभूत चंद्रकान्त मनिही अस्ति तस्य समीपे सूर्यकान्त मनिही अपी आनिया स्थाप्यते तदा किमभवती अगनेहे दहन शक्तेहे उत्ते जनमभवती उत्ते जनमभवती तिचेत तदा चंद्रकान्त मनिही अगनेहे शक्तिही प्रतिबध्धा सा प्रतिबध्धा शक्तिही इदानीं भूयोपी उत्ते जिता भवती नामा भूयोपी तत्रदहन शक्तिही दृष्यते अभिव्यक्ता भवती इत्युक्ते यदा चंद्रकान्त मनेहे समीपे सूर्यकान्त मनिर वर्तते तदा तस्य चंद्रकान्त मनेहे अभिभावकत्वम नष्टम्भवत्व सूर्यकान्त मनेहे सन्निधव चंद्रकान्त मनेहे चंद्रकान्त मनिही दहन शक्तिम अभिभवितुम्न शक्त्मों इत्युक्ते तस्य चंद्रकान्त मनेहे दहन शक्तेहे अभिभवन सामर्थ्यम कदाभवती किति चेत् यावत पर्यंतं तत्रसूर्यकान्त मनि नास्ति तावत पर्यंत मेवा चंद्रकान्त मनिहे वन्धेहें दहन शक्तिम्न अभिभवितुम्न शमर्थौ भवती। किन्तो यदातत्र सूर्यकानत मनिही इतिकस्चन उत्तेजकस्तिष्थति तस्य उत्तेजकस्य सन्निधव सूर्यकानत मनिही अग्नेहधहन शक्तिम अभिभवितुम समर्थोन भवत। इति दृष्टान तहा तथेवा दार्ष्टान्तिके अज्ञानम अस्ति अत्रा दार्ष्टान्तिके अज्ञानम चंद्रकांतमनिस्थानियं भवत्य। चंद्रकांतमनेहस्थाने अज्ञानम अपिचा तत्रा उत्ते जकम इत्युक्ते ज्ञानम सूर्यकांतमनेहस्थाने ज्ञानम ज्ञानम स्वीकरणियं भवत्य। ज्ञानम इत्युक्ते न ब्रह्म ज्ञानम घटारिज्ञानम घटारिज्ञानम सूर्यकांतमनेहस्थानियं भवत्य। तत्रा द्रिष्टांतह सम्यग ज्ञातव्यह अन्यथा दार्ष्टांते दार्ष्टांतह अवगंतुन नशक्यते। द्रिष्टांते किम द्रिष्टमस्माभिही चंद्रकांतमनिही दहनशक्तिम कदा अभिभवती। इत्युक्ते सूर्यकांतमनि अभाव सहकृता सहकृतह चंद्रकांतमनिही। सूर्यकांतमन्य अभाव विशिष्टह चंद्रकांतमनिही। सूर्यकान्तमनी अभाव सहक्रतह चंद्रकान्तमनी इत्युकते तत्र चंद्रकान्तमनी ही अस्ती किन्तो तेन सह सूर्यकान्तमने है अभाव हा अप्यस्ती तदा एवा सह चंद्रकान्तमनी ही अग्ने अग्ने है दहन शक्तिम अभिभवितुम समर्थो भवती किन्तो तत्र यदी शूर्या कांत मनेह अभावह नास्ति इत्युकते सूर्या कांत मनी अभावा असह कृतह चंद्रकांत मनी अभाव अशह कृत अभीबव इत्युक्ते शूर्यकांत मनि ना शह वर्धमान है, शह दहनशक्तिम अभिभवितुम न शक्ति सूर्यकांतमणी अभावेन सहा चंद्रकांतमणी ही दहन शक्तिम अभिभवितुम समर्थो भवती सूर्यकांतमणी अभावं विना यह चंद्रकांतमणी रुवर्थते सूर्यकांतमणी अभावं विना वर्थते इत्युक्ते सूर्यकांत मनिना सहा वर्तते इत्यर्था तत्र सूर्यकांत मनिही अपितिष्ठती इत्यर्था यदा सूर्यकांत मनिस्टत्र इस्ठती तदा सूर्यकांत मनेहे अभावः नास्त तस्त्मात तदानी सहा चन्रकांत मनिही सूर्यकांत मनिही अभाव सहा कृतह नभवत अवगम्यते किंची चिंतनीयम भवती अन्य था अवगांतुम नशक्यते यदा सूर्यकांतमनिही वर्तते तदा तत्र सूर्यकांतमनेहे अभावावनास्ति तदा सहचंद्रकान्तमनिही सूर्यकान्तमनि अभाव सहकृतह नभवति ताद्रशहचंद्रकान्तमनिही दहनशक्तिम अभिभवितुम नशक्त्नोति इति दृष्टान्तम तथैवा इदानीम दार्ष्टान्ति के योजयामी अत्रा अध्नानम वरत्तते अध्नानस्य सामर्थ्यम किम अध्नानम स्वविशयम आवरनो कदा आवरनोती इतिचेत् यदा तत्रज्णानम नास्ति यदा यावत पर्यंतम ज्ञानम नास्ति तावत पर्यंतम अध्नानम विशयम आवरनोती यावत पर्यंतम तत्रा ज्ञानम नास्ति ज्ञानम इत्युक्ते वृत्ति ही वृत्ति ज्ञान यावत पर्यंतम वृत्ति ही नास्ति घटाकार वृत्तिर्वा पटाकार वृत्तिर्वा नास्ति तावत पर्यंतं अज्ञानं विशयं आवरनों तदेव उच्चते उत्ते जकेन मनेह इवा दृष्टान्ते उत्ते जकह सूर्यकान्त मनिह किम करोती चंद्रकान्त मनेह अत्रा दृष्टान्ते इतोपी स्पष्टता अपेक्षिता भगती तत्रा चंद्रकान्त मनिह वन्हे दहनशक्तिम कडा अभिभवितुम समर्थ्वभवती त्युक्ते यावत पर्यंतं चंद्रकान्त मनेह सामर्थ्यस्या चंड्रकानत मनव अभिभवन साम अंरत्य हम वर्फवय चंड्रकान तमनेह वर्तमानम यह अभिभवन साम थ्व्द है तश्या उत्तेजकेम यावतपर्यंतं अभिभावान ठवद है इत्युकते उत्तेये कह सुल्यकानतमणी डिख चंद्रकान्त मनेह सामर्थ्यम एव अभिभवति उत्तेज कहा किम करोती चंद्रकान्त मनेह सामर्थ्यम अभिभवति यदा उत्तेज कहा कि चंद्रकांत मनेह सामर्थ्यम अभिभवति तदां चंद्रकांत मनेही दकन्षक्तिम अभिभवितिम समर्थोन भवति कि इदानी प्रायहा सर्वैही यदा प्रथमतह शोयते तदा स्पष्टोन भवति किन्तु भूयों पिशोतव्यं भवति तदैवस्पष्टता आया कि चंद्रकांत मनिही दहनसक्तिम अभिभववे इत्यकते चंद्रकांत मनेह incarमं किमंग कि दहनसक्तिम दहनसक्तेह alerts Better कि चंद्रकांत मनेहे सामर्थ्य में किन्तों यदा सूर्यकांत मनिही आगच्छति तदा सूर्यकांत मनिही चंद्रकांत मनेहे सामर्थ्यम अभिभवति तदा किम भवति दहन शक्तेहे अभिभवना भवति यदा चंद्रकांत मनेह सामर्थ्यम अभिभूतम तदा दहनशक्तेह अभिभवह नभवन। अज्ञानम स्वविशयम आवरनोति अज्ञानम कदा आवरनोति यावत पर्यंतम वृत्य ज्ञानेन वृत्या अज्ञानस्या आवरन शक्तेह अभिभवह नभवती इदानी मवगतम खलू यदा अज्ञानस्या कदाचिद अज्ञानस्या आवरन शक्तिही अज्ञानस्या आवरन शक्तिर्वर्तते आवरन सामर्थ्यम भवती तस्या वृत्य ज्ञानेन अभिभवह क्रियते इद्यव व्युक्षितम एतावत अवगम्य तेचेत पर्याप् अत्राकिम्शेतम्स उत्युकते अढ्याना श्यत्या आवर्न शक्तिर वृत्या नोगलिक्ते घटा ज्यांकार वृत्या तश्यां अवर्न शक्ते हैं अभिभवः प्रियते है न तू अज्ञानम ना श्यते है घटाज्याकारवृत्या नामः गटा रिज्ञाने ना अज्यानम्ना न circuits है कि छंध्यानस्या आवरण अभिभव मात्रम पाध्यत fraethate person सूर्यकान मनिना चंडरकान तमने है वन्नि शक्त्य अभिभवा सामर्थ्यम अभिभूयते चंद्रकान्तमने है सामर्थ्यस्य अभिभवा क्रियते सुर्यकान्तमन्ना तथीवा घटानि ज्ञानेवा अज्ञानस्य आवरन शक्ते है अभिभवा क्रियते तस्त्मादेवा यदा वृत्ति ज्ञानं तिष्ठति तदा यद्यपितत्र अज्ञानं वर्तते तथापी तस्मिनकाले विशयहा आवृतोन भवती यथा पूर्वम्तत्र घटज्ञानं नासी यावत पर्यंतं घटज्ञानं नास्ति तावत पर्यंतं घटश्या आवरनं वर्तते अहम घटम्न जानामी इत्येवं अम अनुभवाह अहम घटम्न जानामी इत्युक्ते घटहा माम प्रती आवरतस्तिष्ठति कहा घटम्न आवरनोती इत्युक्ते अज्ञानं घटम्न आवरनोती किन्तु यदा मम घटाकार वृत्तिर जाता घटज्ञानं जातं तेन घटज्ञानेन किम्न क्रियते मम अज्ञानं नाश्यते तेन ज्ञानेना ममा घटविशयकम्यद अज्ञान वस्ति तस्या आवरन शक्ते है अभीववह क्रियते कंचित कालम अज्ञानस्या आवरन शक्ति है अभीवू तह तिष्ठते तदा घटहां माम्प्रती प्रकाशितो भगत्विश्ञान किन्तु यदा तद्वृत्ति ज्ञानं नस्टम् तदा भूयोपी तत्रा यद अज्ञानस्या या आवरन शक्ति रासी सा भूयोपी अनभी भूता भवती इती भूयोपी मया घटव नज्यायोपी घटहा माम्प्रती नभात् Simple इती व्यवस्था, पठा महा कदाचित आउशधिनापी उत्यजनमकर्टूंशक्यते उत्यजकेना किमक्रियते इतिचे मने है इत्युक्ते चंद्रकान्त मने है चंद्रकान्त मने है सामर्थ्यम अभिभूयते चंद्रकान्त मने है दहन प्रतिबंध का सामर्थ्यम वर्तते तद दहन प्रतिबंध का सामर्थ्यम अभिभूयते न तो नाश्यते कुतोन नाश्यते इति चेत यदा उत्यजकस्य अपगमो भवत्य यदा उत्यजकस्य दूरे गच्छत्यं तदा भूयोपी चंद्रकान्त मने है सामर्थ्यम व्यक्तम भवत्य भुयोपि चंद्रकांतमनिही दहन प्रतिवंधं संपादेती इती तस्या सामर्थ्यम नष्टमन भवत उत्तेजकेगा किन्तु यावत कालं उत्तेजकह तिष्ठती तावत कालं दहन शक्तिही प्रतिवंधक सामत्यम मनेह दहन प्रतिवंधक सामर्थ्यम अभिभूतम्तिष्ठती इवावर्णस्य अभिभवांगी कारात वृथ्या नाम वृतिज्ञानेन वृतिज्ञानेन इत्युक्ते ब्रह्माकार वृति इतरवृत्य वृत्या ब्रम्हाकार वृत्य अन्य वृत्या ब्रम्हाकार वृत्या तो अखंडाकार वृत्या तो अज्ञानस्य नाशह एवक्वियते तद अग्रे अस्माफिर दृष्यते किन्तो अन्याई ही वृत्य भिहि अन्याभिर वृत्य भिहि अज्ञानस्य नाशह न संपाध्यते किन्तो अभिभवन मात्रम संपाध्यते तथाच प्रमान जन्यांत करन वृत्ति अभाव सहकृतं अज्ञानं सति भात्य पिवस्तुनी नाश्ति न भातीति प्रतीति जनन समर्थं आवरनं इत्युच्यते तथाच इदमेवा स्पष्टी क्रियते विस्तरेन विव्रियते इदानी आवरनं इत्युच्यते किम् इत्युच्यते अज्ञानम एवा आवरनं इत्युच्यते कदा अज्ञानम आवरनं इत्युच्यते इति चे प्रमान जन्यांता करन वृत्ति अभाव सहकृतं अज्ञानम केवलं अज्ञानम अज्ञानम केनचित सहकृतं भवेत केन सहकृतं भवेत अभावेन सहकृतं अभाव सहकृतं अज्ञानम तत्र अज्ञानेन सहां कस्यचिद अभावः अपेक्षितः कस्य अभावः इत्युक्ते प्रमान जन्य अंतह कर्ण वृत्ति अभावः यदा अज्ञानेन सहां प्रमान जन्य अंतह कर्ण वृत्तेह अभावः अपी अस्ति अत्रद्रिष्टांतह स्मर्यतां यदा सूर्यकांतमनी अभावा अभावेन सहा चंद्रकांतमनि इस्तिष्ठती तदा किम करोती दहन शक्तेह प्रतिबंधं करोती तथैवा प्रमान जन्य अंतह करन वृत्ति अभावेन सहा यदा अज्ञानम तिष्ठती तदा ताद्रिषम अज्ञानम नाम प्रमान जन्य वृत्ति अभाव सहकृतं अज्ञानम प्रमान जन्य वृत्ति अभाव विशिष्ठं अज्ञानम किम करोती सती भाथ्यपी वस्तो नी चिंचित द्वस्तू अस्ति भाथी चा सती इत्युकते अस्ती इत्यर्था सती भात्य पिवस्तो नी सती भाति इती सप्तम्यनतं। वस्तो यद्यपी अस्ती तथा पी अज्ञानम तस्मिन नास्ती इति प्रतीतिम जनयती सती वस्तो नी अज्ञानम नास्ती इति प्रतीतिम जनयती भाती वस्तो नी अज्ञानम नभाती इति प्रतीतिम जनयती नभाती इत्यत्र भाती इति तिंगंतम सति भाती इत्यत्र भाती इति शत्रंतस्य सप्तम्यंतम रोगर। अत्रभेदह अवगंतम यहा। सति भात्य पिवस्तुर्गी नास्ति नभाती इति प्रती जनन समर्थम भवत्य। तदा यदा अज्ञानम वुरित्य अभावेन सहकृतम तिष्ठती प्रमान जन्य वुरित्य अभावेन सहकृतम तिष्ठती तदा इद्रशप्पती ति जनने अज्ञानम समर्थम भवती तदा तद अज्ञानम आवरणम इत्युच्यते नाम यदा अज्नानम ननास्ती नभाती इती प्रतीजियनने समर्थम्भवती तदातस्य अज्नास्य एवा आवरनम इती नाम वृत्तव जातायां तू किन्तु यदा वृत्तिर जायते वृत्तिही त्युकते प्रमान जन्यत अंतह करन वृत्तिही यदा प्रमान जन्यां अंतह करन वृत्तिही त्युकते व्यावहारिक प्रमान जन्यम जन्यां अंतह करन वृत्तिही घटादी घटादि ज्ञानमे ओच्यते यदा घटादि ज्ञानम जायते तदा अवच्छे दकाभावां इत्युक्ते यद्यपितत्र अज्ञानम अस्ती तथापी तस्या अज्ञानस्या अवच्छे दकम नास्ती अवच्छे दकम इत्युक्ते अज्ञानस्य विशेशनम नास्ति अंतकरन वृत्ति अभाव सहकृतम इती पूर्वम यद अज्ञानस्य विशेशनम उक्तम तद विशेशनम इदानीम नास्ति उत्युक्ते अज्ञानम वृत्यभाव सहकृतम नास्ति अवच्छे दकम इत्युक्ते अज्ञानम अज्ञानम नष्टम नास्ति अज्ञानमस्ति किन्तु विद्यमानम अप्यज्ञानम अविद्यमान समं एवा अविद्यमान समं भगत्युक्ते अवरण समर्थम नभगत्युक्त अज्ञानम स्वकार्योत्पादने समर्थम नभगत्युक्ते अज्ञानम स्वकार्योत्पादने समर्थम नभगत्युक समर्थम नभवती तस्तमाद विद्यमानमपी अविद्यमान समम्तिष्ठति यदा रोगग्रस्तस्यकस्यचित वाक्षक्तिर्वां चलनशक्तिर्वां विद्यमान अपी अविद्यमान समाभवती रोगकाले तथईवा यदा वृत्ति अभावः नास्ति नाम यदा अज्ञानम वृत्यभावेन सहकृतम नास्ति तदा तस्य अज्ञानस्या आवरन सामृत्यम नास्ति इत्यतहा अज्ञानम विद्यमानम अपी अविद्यमान समंभवती इती नस्वकार्यसमर्थम अज्ञानम स्वकार्यसमर्थम नभवती तेन अभिभूतम इती उच्यते तस्तमात तदानीम अज्ञानम अभिभूतम इत्युच्यते यदा वृत्यज्ञानम वर्तते तदा अज्ञानम अभिभूतम इत्युच्यते आवरन जनन नाश्टी नभातीति व्यभाहार जनने समर्थम नभाती. इति विध्यमान अप्यद्ञान अ विध्यमान सममॉ इत्यतहा अज्ञानम तदानीम अभिभूतम इत्युच्यते. तस्त्मात एवं समाहितं भवत पूरपक्षिनहा आक्षेपह एवं समाहितो भवती घ्टारिज्ञानेना अज्ञानम्न नाश्यती किनतो अज्ञानस्य अभिभवा Without तस्त्मात एके नईवज्ञानेना के नचए ज्ञानेना तस्य एकस्य अज्ञानस्य नाश्यो जायते तस्तमात सद्यो मोक्ष प्रसंगह अस्ती इती यह आक्षे पह पूरपक्षिना उक्ताह आसी सहा अनेन समाहितो हुगत। सद्यो मोक्ष प्रसंगह नास्ती उताह तद एकम अज्ञानम घटारि ज्ञानेन नष्टमन भवती नष्टम भवती चे देवा तत्र सद्यो मोक्ष प्रसंगह अस्ती किन्तु यदी अज्ञानम नष्टमन भवती तदा मोक्ष प्रसंगह नास्ती इत्य भिप्राया पुरोपक्षिनान सिध्धान्तस्यवा अस्यवपक्षस्या अभिभव अज्ञानस्या अभिवव अभिभव संपाधनपक्षस्यवा स्पष्टी करनार्थं एवं प्रश्णाप्रुच्छते ननु एवं सती ब्रह्मः ज्ञानेन अपी अविज्यायाहा अनिवृत्तेह अनिर्मोक्षपसंगहा यदी घटारिज्ञानेन अज्ञानं केवलं अभिभूयते नतु अज्ञानं नाश्यतले एवं सती ब्रह्मः ज्ञानम अपी वृत्य ज्ञानम एव यथा घटज्ञानम वृत्य ज्ञानम यथा घटज्ञानम वृत्य रूपं भवती तथैवा तत्वमस्यानि महावाक्य जन्यं ब्रह्मः ज्ञानम अपी वृत्य रूपं एव भवती ब्रह्मः ज्ञानम अपी कस्चन बृत्ति विशेषः। अत्रा पूरपक्षी कंचिद अनुमानं उपस्थापयति ब्रम्ह ज्ञानं न अज्ञान नाशकं वृत्यरूपत्वात धटाकार वृत्यवत इत्यनुमाद ब्रम्ह ज्ञानं अज्ञान नाशकं न भवती तत्रहेतुखु वृत्यरूपत्वात अन्तहकरण वृत्यत्वात धृष्टांतः घटाध्याकार वृत्यवत इत्यनुमाद अनुमानं एवं अनुमानेन पूरपक्षी एवं प्रष्टम शक्नोती ब्रम्ह ज्ञानेन अपी अविज्यायाः अनिवृत्ये यदि घटाधि ज्ञानेन अज्ञानं न नश्यती तरही ब्रम्ह ज्ञानस्याः पिज्यान सामान्य त्वार अविज्यायाह निवृत्यी नस्याः अविज्यायाह अनिवृत्य Bashare अविज्याः केवलं अभिभवह अश्याः किन्तु अभिभवह चेत यदा अज्ञानम अभिभुयते अभिभूतं अज्ञानम भुयोपी स्वकार्यक्षमं भवत्य। कंचित कालं एवा अभिभूतं स्वकार्यक्षमं नभवत्य। किन्तु यदा अभिभावकं नष्टं भवत्य। तदा अभिभूतं पुनरपी अनभिभूतं भवत्य। तदा स्वकार्यक्षमं नभवत्य। तदा иेवा yadय fingerprints नांकり अज्ञानस्या अभिभवं कुर्यात्य। तधा पि यदा अ ब्रों कचित कालं अज्ञानस्या अभिभवं कुर्यात्य। ताथा engage यदा अभ्रहम्ह्षम् नाश्या विगम् हवत्य। तदा भुयोंपी अज्नान intelligence नभवत्य। स्वकार्य जननने समर्थम भवे भुयोपी समसारम जनने इत्यतहा अनिर्मोक्ष प्रसंगह स्यात मोक्षह नस्यात इत्याक्षे पहा ननु एवंसती ब्रह्मध्यानेन अपी अविध्यायाह अनिवृत्तेगे अनिर्मोक्ष प्रसंगह स्यात इत्यती आक्षे पहा तत्रल्विध्धान्ती समाधत्य ना तत्मक्ष्याधि वाक्यार्थ य्यानत अविध्यानि वृत्यभ्य parkमात छिध्धान्ती इवंसती घटारि जननेन अविध्यायाह नाशो नभवति के वलं अभिभवो भवती किन्तु तत्तो मस्यादी वाक्यार्थ ज्यानात। तत्तो मस्यादी वाक्यार्थ ज्यानीना किम भवती अविज्यानि वृत्ति ही अस्त्माभी अभ्युपगम्य। यद्य पी घटारि ज्ञानीन अद अविज्यायाह निवृति रस्थमा फिर नाभ्य पेयते तथा पि तत्वमस्यारि वाक्यजन्य ज्ञानीना अविज्यायाह निवृतिहि अस्थमाभ्य नाभ्य स्वा विशय विशय का प्रमात्वे नहीं वा अविध्यानि वर्तक त्वाभ्य पगमात एतदेवा विव्रियते अग्रे पश्यामः ओम पूर्नमदफ पूर्नमि दंपूर्नात पूर्नमदच्यते पूर्नस्य पूर्नमादाय पूर्नमे वावशिष्यते ओम शान्ति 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 ही हरी ही ओम स्री गुरुभ्यो नमहा हरी ही ओम